अरे मोन दादा, आप साप करते रहोगे और लोग कच्रा करते रहेंगे, अरे कुछने होगा इस देश का, देखा, हाँ हो सकता है, बस थोड़ी और सफाई करने पड़ेगे, कैसे, यह अपका खत आया है, किसका है, किसे भारत ने भेजा है, भारत? हमारा गाव में तो कोई भारत है नहीं, मैं किसी भारत को नहीं जानती, बड़लो, शायद कोई पहचान वाला हो, सदर प्रणाम, शायद आप मुझे पहचानते नहीं हो, पर मैं आपको जानता हूँ, बहुत करीब से, कई बार कई जगह ओपर हम मिल भी चुके, और हर मुलाक आप एक याद बनती के, याद है, जब वह मिश्रा की बीवी, जब तो इसे एक वुड़ा फेक रही थी, तब आप ही ने तो उसे डटा था कांधी चौराय के सामने वाली दिवार पर जब आदमी थूख रहा था, तब आप ही ने तो उसे रोका था किसी दूसरे ने फेका हुआ कच्रा जब आपने उठा कर कच्रे के डिब्बे में डाला था न, तब मुझे बड़ा गर्ब महसूस हुआ था, कि आज का नौजवान भी मेरी इतनी कदर करता है मैं शुकर गुज़ार हूँ मेरी तरक्की के खातिर आपके इस छोटे कदम के लिए मैं शुकर गुज़ार हूँ मुझे महान बनाने के लिए आपका प्रीय भारत सचबत बताओ मौन दादा मतलब मुझे नहीं लगता कि इतनी आसानी से मुबरको मौन दादा अरे अपना दिल साब हो रहा है हाँ पर आउरे ख़त देना बाकी है अब कौन यह आपका ख़त आया है किसी भारत ने वेजा है अब कर दो